तो दोस्तों, जब भी हम छोले बनाने का सोचते हैं तो ये लगता है कि सुबह सुबह बनाएंगे, काफ़ी टाइम लग जाएगा, प्याज काटो, टमाटर काटो, छोलों में सीटी लगाओ, मसाला तैयार करो, इतना सब कुछ करना है तो टाइम तो लगेगा ही। पर आज मैं आपको एक ऐसी कमाल की टिप बताने वाली हूँ जिससे एक ही बार में एक ही बर्तन में छोले बन के तैयार हो जाएंगे। तो घंटों का काम मिनटों में आसानी से हो जाएगा और ये दुनिया के सबसे आसान छोले इतने यम्मी बनेंगे कि आप हमेशा इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए देखते हैं छोले की ये रेसिपी। उसके लिए मैंने दो कप छोले यानी 400 ग्राम छोले को ओवरनाइट के लिए भिगो दिया है और छोले काफ़ी अच्छे से भीग गए हैं। तो इन छोलों की ग्रेवी बनाने के लिए हमें दो प्याज और दो टमाटर चाहिए मीडियम साइज़ के। तो प्याज को हम इस तरह से स्लाइसेस में काट लेंगे और टमाटर को भी बस दो भागों में काट कर रेडी कर लेंगे। अब हमें लेना एक Pressure Cooker, गैस की फ्लेम को ऑन करके गर्म कर लें। इसमें डाल देंगे छोले। तो सारे भिगोए हुए छोले डालने के बाद इसमें डाल दें कटे हुए टमाटर और प्याज, साथ ही में दो हरी मिर्च डालेंगे और इसके साथ ही कुछ साबुत खड़े मसाले जिससे बहुत ही बढ़िया सुगंध आएगी और छोलों में बढ़िया फ्लेवर भी आ जाएगा। तो दो तेज पत्ते, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची और दो लौंग डाल देंगे। अब छोलों को उबालने के लिए इसमें एक बड़ा चम्मच नमक डाल दीजिए और इसमें एक से डेढ़ कप जितना पानी डाल देंगे। पानी हमें इतना ही डालना है कि जिससे बस छोले डूब जाए। तो देखिए पानी मैंने बस इतना ही डाला है जिससे बस छोले डूब रहे हैं, जो प्याज टमाटर हमने डाले हैं ये सब नहीं डूबने चाहिए। अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर इसको पाँच से छः सीटी आने तक कुक कर लेंगे। तो जब तक छोले उबल रहे हैं हम यहाँ पे चाय बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको बाजार जैसा टेस्ट और टेक्सचर चाहिए तो छोलों के लिए हम चाय पत्ती वाला पानी तैयार करेंगे। तो एक कप पानी मैंने यहाँ गर्म कर लिया है। इसमें हमें दो बड़े चम्मच चाय पत्ती डालनी है और इसको खूब अच्छे से पाँच मिनट के लिए उबाल लेना है। जो चाय पत्ती का कलर है वो पूरा पानी में आ जाए और ये रिड्यूस होके कम से कम एक कप जितना हो जाए। तो यहाँ पे चाय पत्ती के पानी को हमने पका लिया है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और जो छोले हमने उबाले हैं वो भी अब पक के तैयार है। तो कुकर का प्रेशर ख़त्म होने के बाद ढक्कन हटाएं और सबसे पहले ये जो टमाटर के छिलके हैं उन्हें हटा लेंगे। और ये जो हमने खड़े मसाले डाले हैं, तेज़पत्ते, दालचीनी, बड़ी इलायची और लौंग, इसे भी निकाल देंगे क्योंकि इनका फ्लेवर तो ऑलरेडी छोलों में आ गया है। अब हम ये चाय पत्ती वाला पानी इसके अंदर छान कर डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए और अब ग्रेवी के लिए हमें और पानी की ज़रूरत नहीं है, इतने में ही हम मसाले मिलाएंगे। तो डेढ़ बड़े चम्मच मैं यहाँ पे धनिया पाउडर डाल रही हूँ, दो बड़े चम्मच हम चना मसाला डालेंगे। तो आपको इस अभी अपना फेवरेट चना मसाला या छोले मसाला इसमें डाल लें। एक बड़ा चम्मच हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। अब इन सारे मसालों को छोले की ग्रेवी के साथ अच्छे से मिला लीजिए। अब इसमें एक बड़ा चम्मच हम नमक डाल देंगे। तो नमक हमने पहले भी छोले उबालते समय डाला था, तो नमक अपने स्वाद अनुसार डाल लीजिए। अब इसमें तीन चार उबाल आने तक इसको पकाएंगे। जब उबाल आने लगे तो गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो पर करके इसको पकने दे करीबन 10 से 15 मिनट तक। बीच बीच में इसे चलाते रहें, क्योंकि जैसे जैसे ये गाढ़ा होकर पकता जाएगा हमारे बढ़िया से छोले बनके तैयार हो जाएंगे। तो छोलों को पकते हुए करीबन 10 से 15 मिनट हो गए हैं और देखिए कितने बढ़िया तरीके से गाढ़ा होने लगे हैं। अब इन छोलों को हम हल्का हल्का मैश कर देंगे, जिससे ग्रेवी की कंसिस्टेंसी जो है वो और भी थिक हो जाएगी और टेस्टी भी हो जाएगी। तो बस करछी से ही इसको हल्का हल्का दबा कर मैश कर ले और इसको मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट और उबाल आने तक पकाएंगे। बहुत ज़्यादा छोलों को हम नहीं सुखाएंगे, क्योंकि छोलों की ग्रेवी बनने के बाद वो और गाढ़ी होती है धीरे धीरे। तो बस लीजिए हमारे छोले जो है वो बन के तैयार है और कितना बढ़िया कलर और टेक्सचर है आप देख सकते हैं, बिल्कुल बाजार में मिलने वाले छोलों की तरह। अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लीजिए। और अब हम छोले में एक बढ़िया सा तड़का लगाएंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे तड़का पैन गरम कर लिया है। इसमें दो बड़े चम्मच हम सरसों का तेल डालेंगे। इसकी जगह पे आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें एक छोटी चम्मच मैंने शाही जीरा डाला है, आधी छोटी चम्मच हींग डालेंगे, 10 से 12 हम इसमें अदरक के लच्छे डाल देंगे और दो हरी मिर्च डाल देंगे स्लिट की हुई। जब ये भुन जाए तो गैस की फ्लेम को बंद कर दे और हल्की ठंडा हो जाने के बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मिला लेंगे और बस इस तड़के को हम छोले के अंदर डालकर मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा बहुत ही लाजवाब टेस्टी सा और एकदम आसान छोले बनके तैयार है। करीबन पूरा ये 15 से 20 मिनट में बनके तैयार हो गया है। तो इस तरह से बने छोले आप कुलचे के साथ, नान के साथ, पूरी पराठे या फिर चावल के साथ खाएं, सबको मज़ा आ जाएगा खाकर। तो एक बार मेरी छोले की ये आसान सी रेसिपी को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे आपसे एक और अलग और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।